Hello everyone, welcome to my channel. मैं हूं Priyanka. कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग ठीक होंगे। सो गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आप लोग के साथ शेयर करने जा रही हूं Mars cosmetic का एक ऐसा प्रोडक्ट जो कि बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है एंड काफ़ी सारे लोगों ने इसे ट्राई किया होगा। सो मैंने भी सोचा क्यों ना मैं भी इसका रिव्यू आप लोगों के साथ शेयर करूं। सो मैं बात कर रही हूं Mars Infinity Lip Pallete की। सो गाइज़, ये पैलेट में आपको टू वेरिएंट मिल जाते हैं। मैंने इसका सेकेंड वाला भी ट्राई किया हुआ है। सो मैंने मंगाया है वेरिएंट वन। सो, ये मैंने मंगाया है मीशो से। इसका जो प्राइस है वो है टू नाइन्टी नाइन रुपीज़, बट ये मुझे मीशो पे टू फिफ्टी टू रुपीज़ का पड़ा है। इसमें आपको डिस्काउंट मिल जाता है, डिस्काउंट घटते बढ़ते रहते हैं। सो आप इसको ऑनलाइन चेक कर सकते हो। सो, अब इस पैलेट को मैं आपको ओपन करके दिखाती हूँ कि ये कैसा है। सो गाइज़, ये पैलेट कुछ इस तरीके से आता है। इसके बैक साइड पर आपको इसकी सारी डिटेल मेंशन की हुई मिल जाती है। इसमें जो भी इंग्रेडिएंट्स हैं, इसकी शेल्फ लाइफ है, जो इसका प्राइस है, वो सब इसके पीछे मेंशन किया हुआ है। एंड अब मैं इस पैलेट को आपको ओपन करके दिखाती हूँ। ये पैलेट में आपको एक बहुत ही अच्छी क्वालिटी का लिप ब्रश भी मिल जाता है। आगे आपको ब्रश मिलता है, then पीछे आपको स्पैचुला मिल जाता है, जिससे आप इजीली लिप शेड कोई भी पिक कर सकते हो एंड उसे मिक्स करके आप एक न्यू लिप शेड बना सकते हो। सो, बात करते हैं अब इस लिप पैलेट में शेड्स की, तो इसमें आपको टोटल सिक्सटीन शेड्स मिल जाते हैं एंड कुछ ही बहुत ही सुंदर सुंदर शेड्स मिल जाते हैं, लाइक कि mauve colour, red colour, orange colour. And इसमें आपको कुछ अतरंगी शेड्स भी मिल जाते हैं, जैसे कि blue colour, black colour, white colour. So आप इन शेड्स को मिक्स करके एक न्यू शेड क्रिएट कर सकते हो। ये पैलेट उन लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है जिनका पार्लर है, जो कि एक makeup आर्टिस्ट हैं, एंड जो लोग ट्रैवल के लिए जाते हैं उनके लिए भी ये पैलेट काफ़ी ज़्यादा हैंडी है। जो ट्रैवल पे डिफरेंट डिफरेंट लिपस्टिक नहीं कैरी कर सकते, सो वो ये लिप पैलेट कैरी कर सकते हैं। और ये लिप पैलेट बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। अब बात करें इस पैलेट की शेल्फ लाइफ की, सो इसकी shelf life three to four year है एंड इसमें आपको थ्री सिक्सटी ग्राम की क्वांटिटी मिल जाती है। एंड बात करें इसके फॉर्मूला की, जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैंने इसका सेकेंड वेरिएंट ट्राई किया हुआ है। सो इसका जो फॉर्मूला है वो क्रीमी मैट फॉर्म में है। आपकी लिप्स पे बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल है ये लिप शेड्स। एंड इस लिप शेड के अगर पिगमेंटेशन की बात की जाए, सो गाइस इसकी पिगमेंटेशन बॉम्ब डॉट कॉम है, यानी बहुत ही रिच पिगमेंटेशन है इसकी। मैं आपको इसका swatches करके दिखाती हूँ।
सो गाइस मैं ले रही हूँ ये वाला शेड, ये वाला शेड एंड ये वाला शेड एंड मैं हैंड्स पे आपको स्वॉच करके दिखाती हूँ। सो गाइज आप देख सकते हो वन स्वाइप पिगमेंटेशन है एंड गाइज आप इसको डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो। एंड बात करें अगर इसकी स्टेइंग पावर की, सो गाइज ये आपके लिप्स पर पाँच से छः घंटा आराम से रहती है। उसके बाद ये थोड़ा सा फेड हो जाती है, बट इसका जो स्टेन है वो एज इट इज़ आपके लिप्स पे रहता ही रहता है। तो आप डेफिनेटली इस पैलेट को ट्राई कर सकते हो। अगर आप इस पैलेट को बाय करना चाहते हो तो उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप चेक कर सकते हो। एंड वैसे भी अगर आप कोई लिपस्टिक लेने जाते हो तो वो लिपस्टिक भी आपको एक सिंगल लिपस्टिक भी आपको डेढ़ सौ से दो सौ तक में पड़ जाती हैं। सो इसमें आपको टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ में टोटल सिक्सटीन शेड्स मिल रहे हैं, जो कि बहुत ही वर्थ इट है। तो गाइस डेफिनेटली आप इस पैलेट को ट्राई करिए। एंड ये था इस पैलेट का रिव्यू। आई होप कि ये रिव्यू आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहा होगा। एंड अगर आप ऐसे ही किसी प्रोडक्ट का इंडिविजुअल रिव्यू देखना चाहते हैं तो आप मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए, मैं उसका रिव्यू आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। एंड ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो मिलती हूँ मैं आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.